SSC Stenographer का Admit Card आ चुका है। आप लोग डाउनलोडिंग कैसे करेंगे, इस वीडियो को कंटिन्यू वॉच कीजिए, आपको समझ में आएगा कैसे डाउनलोडिंग किया जाता है। तो कोई भी ब्राउज़र आप ओपन कर लें, गूगल हो या क्रोम हो, तो वहाँ पे आपको टैप करना होगा सरकारी एग्ज़ाम। सरकारी एग्ज़ाम जैसे ही लिख के टैप करेंगे तो फर्स्ट वाला पेज पे आप क्लिक कर दें। इस पर जैसे ही आप क्लिक करते हैं तो आप डायरेक्ट आ जाते हैं सरकारी official website पे, जहाँ पे आपको हर अपडेट मिलता रहेगा। तो आप Admit Card की तरफ आना होगा गाइस। इधर आप Admit Card की तरफ जैसे ही इधर आते हैं तो यहाँ पे आप देख पाएंगे SSC Stenographer का Admit Card. इस वाला ऑप्शन पे क्लिक कर दें। इस पे जैसे ही आप क्लिक करते हैं तो आपको यहाँ पे देखने को मिलता है इसका फॉर्म स्टार्टिंग से लेके लास्ट डेट तक क्या क्या फी था इसका। इस तरह से आप इसको देख पाएंगे। तो आपको Admit Card के लिए कुछ नहीं करना होगा गाइस, नीचे आना होगा। नीचे जैसे ही आप आते हैं तो यहाँ पे आप देख पाएंगे कि यहाँ पे डाउनलोडिंग ऑप्शन दिया गया है Admit Card को, तो इस वाला ऑप्शन पे क्लिक कर दें। इस पे जैसे ही आप क्लिक करते हैं तो आप आ जाएंगे डायरेक्ट SSC का होम पेज पे। तो यहाँ पे आपको थ्री स्टेप, मतलब तीन स्टेप से Admit Card को डाउनलोडिंग करने का ऑप्शन दिया जाता है। रजिस्ट्रेशन आईडी, रजिस्ट्रेशन आईडी डाल के date of birth को चॉइस करके इस कैप्चा को यहाँ पे फिल करके और आपको सर्च वाला ऑप्शन पे क्लिक कर देना होगा। और सेकंड स्टेप में है आप अपना रोल नंबर डाल के date of birth select करके इस कैप्चा को वेरीफाई करके जोड़ के इस वाला ऑप्शन पे क्लिक कर देना होगा, सर्च वाला ऑप्शन पे। तो ये दो स्टेप था, आप जिसके लिए भी कंफर्टेबल हैं आप उसको यूज करके Admit Card को डाउनलोडिंग कर पाएंगे। तो चलिए हम थर्ड ऑप्शन में से Admit Card को डाउनलोडिंग करते हैं। तो यहाँ पे अपना नाम डालना होगा और पिताजी का नाम डालना होगा, जो भी आपका नाम है आप एंटर कर दीजिए, और पिताजी का नाम भी आपको डालना होगा। और इतना करने के बाद यहाँ पे आपको date of birth आपका जो भी है, फॉर्म भरते समय जो भी आपने date of birth को फिल किया था उसको आप यहाँ पे डाल दें। जैसे ही डालेंगे तो यहाँ पे आपको इस कैप्चा को जोड़ के यहाँ पे डालना पड़ता है। तो चलिए हम जोड़ देते हैं। उसके बाद यहाँ पे सर्च वाला एक बॉक्स दिख रहा है, इस पर आपको क्लिक कर देना होगा। इस पर जैसे ही आप क्लिक करते हैं तो आपका प्रोसेस आगे की ओर बढ़ता है। यहाँ पे आपको पूरा डिटेल्स आपका दिख रहा है, क्या नाम था, फादर का नाम, अपना नाम, रजिस्ट्रेशन आईडी, रोल नंबर, किस डेट को एग्ज़ाम है, कौन सा शिफ्ट में है, टाइमिंग क्या है, सेंटर कहाँ दिया गया है, फॉर्म एक्सेप्ट का पूरा यहाँ डिटेल्स से आप इसको देख पाएंगे। और नीचे आने के बाद आपको यहाँ पे इसको टिक कर देना होगा। इस पर जैसे ही आप टिक करते हैं तो आपका Admit Card डाउनलोडिंग का दो ऑप्शन खुल के आता है, हिंदी में और अंग्रेजी में। आप जिस भी भाषा में Admit Card को डाउनलोडिंग करना चाहते हैं तो कर लीजिए। चल हम चलिए हम इंग्लिश में डाउनलोडिंग करते हैं। तो जैसे ही इंग्लिश में आप क्लिक करेंगे तो आपका Admit Card कुछ इस तरीके से, से डाउनलोडिंग हो जाता है गाइस। देख लीजिए Admit Card डाउनलोडिंग हो गया है। तो इस तरह से आप Admit Card को डाउनलोडिंग कर पाएंगे गाइस। अगर आपको समझ में नहीं आया तो फिर दोबारा वीडियो को देख सकते हैं। तो इस तरह से आप बहुत ही आसानी से Admit Card डाउनलोडिंग कर सकते हैं, वो भी मोबाइल से। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।